Hello everyone, daily current affair series में आज हम लोग देखेंगे 7 से 9 february 2023 के करंट अफेयर। तो आते हैं आज के पहले करंट अफेयर पे। डिजिटल इंडिया मोबाइल वैन किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ऑप्शन बी है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ऑप्शन सी है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, ऑप्शन डी है भारतीय रिजर्व बैंक। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा। डिजिटल इंडिया मोबाइल वैन किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। और इसको इंट्रोड्यूस कहाँ पे किया गया था? तो जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी G20 digital economy working group की, कहाँ पे? लखनऊ में। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, वहाँ पे इसे इंट्रोड्यूस किया गया था। कहाँ पे? तो जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी G20 digital economy working group की, कहाँ पे हुई थी? लखनऊ में। वहाँ पे इसे डिजिटल इंडिया मोबाइल वैन को इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट आते हैं, MV Ganga Vihar floating restaurant का उद्घाटन किस राज्य में हुआ? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है पंजाब, ऑप्शन डी है केरल। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Bihar. MV Ganga Vihar floating restaurant का उद्घाटन किस राज्य में हुआ? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बिहार में। और किसने किया? तो deputy chief minister Tejashwi Yadav ने। नेक्स्ट आते हैं, फेम योजना के माध्यम से इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने वाले राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए गुजरात, ऑप्शन बी है यूपी, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। फेम योजना के माध्यम से इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने वाले राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। अब थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। महाराष्ट्र टॉप पे है और महाराष्ट्र के बाद है कर्नाटक, फिर तमिलनाडु, फिर गुजरात और राजस्थान। लेकिन अगर केवल इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर की बात हो तो कौन सा स्टेट या यूटी टॉप पे है? तब दिल्ली क्या है, टॉप पे है। और दिल्ली के बाद है कर्नाटक, फिर महाराष्ट्र, फिर तेलंगाना, फिर हरियाणा और फिर वेस्ट बंगाल। तो आपको याद क्या क्या रखना है? ओवरऑल देखा जाए फेम योजना के माध्यम से इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने वाले राज्यों की सूची में कौन सा राज्य टॉप पे है, शीर्ष पर है? तो महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र के बाद कौन है? कर्नाटक है, फिर तमिलनाडु है, फिर गुजरात है और राजस्थान है। लेकिन अगर इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर की जब बात हो which include passenger car, तो दिल्ली टॉप पे है। दिल्ली के बाद है कर्नाटक, कर्नाटक के बाद है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद तेलंगाना, फिर हरियाणा और फिर वेस्ट बंगाल। नेक्स्ट आते हैं, विश्व कैंसर दिवस कैंसर के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए किस दिन के रूप में मनाया जाता है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है 4 फरवरी, ऑप्शन बी है 14 फरवरी को, ऑप्शन सी है 9 फरवरी, ऑप्शन डी है 12 फरवरी। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? सिंपली आपसे पूछ रहा है कि विश्व कैंसर दिवस कब मनाते हैं। सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए 4 फरवरी को। विश्व कैंसर दिवस कैंसर के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 4 फरवरी को। अच्छा, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है राष्ट्रीय कैंसर दिवस, नेशनल कैंसर डे कब मनाते हैं और वर्ल्ड कैंसर डे की इसकी इस बार की थीम क्या है? Close the care gap. World cancer day 2023 की थीम क्या है? Close the care gap. Actually 2022 से लेके 2024 तक की थीम सेम ही है। थीम क्या है? Close the care gap. Next आते हैं, निसार एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, जिसे किस वर्ष लॉन्च करने की योजना है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है 2026 तक, ऑप्शन बी है 2024 तक, ऑप्शन सी है 2027 तक, ऑप्शन डी है 2025 तक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 2024 तक। निसार एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, जिसे किस वर्ष लॉन्च करने की योजना है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 2024 तक। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे यहाँ पे जो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस पूछ सकती है। तो जो निसार सैटेलाइट है इसे किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो ज्वाइंट डेवलप किया गया है नासा और इसरो के द्वारा, इसलिए क्या नाम है इसका? निसार नाम है। निसार जो सैटेलाइट है ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो नासा और इसरो के द्वारा। और ये पार्टनरशिप साइन कब हुआ था, एग्रीमेंट साइन कब हुआ था? 2014 में। ये भी ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसका वेट कितना है? तो 2800 kg। तीसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि इस सैटेलाइट में एल बैंड और S band synthetic aperture radar है। ठीक है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, आपको ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, बस आपको इतना याद रखना है कि जो निसार सैटेलाइट है इसमें एल बैंड और S band synthetic aperture radar instrument है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है यूपीएससी या किसी भी अच्छे एग्जाम में कि जो निसार सैटेलाइट है इसमें एल बैंड है या नहीं है, एस बैंड है या नहीं है। तो क्या इसमें दोनों बैंड है, एल बैंड भी है और S band synthetic aperture radar instrument भी है। पांचवा पॉइंट आपको याद क्या रखना है कि जो एल बैंड रडार है किसके द्वारा प्रोवाइड किया गया है? तो नासा के द्वारा। जो एल बैंड रडार है नासा के द्वारा प्रोवाइड किया गया है और जो एस बैंड रडार है ये किसके द्वारा प्रोवाइड किया गया है? इसरो के द्वारा। जो एस बैंड रडार है ये इसरो के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, तो आपको यहाँ से याद क्या क्या रखना है एक बार रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले निसार क्या है? तो एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। किस वर्ष लॉन्च करने की योजना है? 2024 तक।
फिर आपको याद करना है निसार को डेवलप किसने किया है, तो ज्वाइंटली डेवलप है किसके द्वारा? नासा और इसरो के द्वारा। और यह पार्टनरशिप एग्रीमेंट साइन कब हुआ था? 2014 में। सैटेलाइट का वेट कितना है? 2800 kg है। और इसमें एल बैंड और S band synthetic aperture radar instrument लगा हुआ है। इसके अलावा जो एल बैंड रडार है ये किसके द्वारा प्रोवाइड किया गया है? तो नासा के द्वारा। और जो एस बैंड रडार है ये इसरो के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। अब जो पॉइंट आपको याद रखना है वो क्या याद रखना है कि निसार का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसका काम क्या है? To map the earth, to map the earth, to map the earth. इसके अलावा मॉनिटर वाटर, वाटर को क्या करेगा? मॉनिटर करेगा। To monitor water, to monitor water. फिर आपका हो गया, क्योंकि एग्जाम में ऑब्जेक्टिव पूछता है, तो मॉनिटर वाटर हो गया। एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट के लिए काम आएगा। इसके अलावा क्या ऑब्जर्व करेगा? Land and ice cover. तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To map the earth, monitor water, agriculture and forest, observe land and ice cover. Next आते हैं 2027 एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी है पाकिस्तान, ऑप्शन सी है सऊदी अरब, ऑप्शन डी है नेपाल। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, सऊदी अरब। 2027 एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, सऊदी अरब। और 2023 का कहाँ पे होगा? 2023 का आपका कहाँ होने वाला है? कतर में। 2023 का कतर में होने वाला है। अब थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। एशियाई फुटबॉल कप 4 साल में एक बार आयोजित किया जाता है और इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? एशियाई फुटबॉल परिसंघ के द्वारा। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखना है कि एशियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2027 का स्लोगन क्या है? Forward for Asia. Actually जिन देशों ने बीट लगाया था ना, उन सबका अलग अलग स्लोगन था। भारत ने भी लगाया था। अच्छा, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो भारत ने बीट लगाया था उसका स्लोगन क्या था। ये तो था किसका? सऊदी अरब का स्लोगन। और इसके अलावा एक्स्ट्रा करंट अफेयर है, दो स्टोन आइडल्स मिले हैं कहाँ पे, जो कि 1200 साल पुराना है। दो पत्थर की मूर्तियाँ मिली है जो 1200 साल पुराना है। कहाँ पे मिला है? तो नालंदा यूनिवर्सिटी के पास, नालंदा यूनिवर्सिटी के पास। अब एक बार रिवीजन कर लेते हैं। 2027 एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सऊदी अरब। 2023 कहाँ पे होगा? कतर में। और जो एशियाई फुटबॉल कप होता है 4 साल में एक बार होता है और इसका आयोजन एशियाई फुटबॉल परिसंघ द्वारा किया जाता है। और एशियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2027 का स्लोगन क्या है? Forward for Asia. और दो मूर्तियाँ मिली है, पत्थर की मूर्तियाँ, जो कि 1200 साल पुरानी है और कहाँ पे मिली है? तो नालंदा यूनिवर्सिटी के पास, वाटर बॉडी में। ओके, नेक्स्ट आते हैं।
सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी पेश करने वाला पहला भारतीय रिटेलर कौन बना है? आपके पास ऑप्शन है, option A Reliance Retail, option B है फ्यूचर ग्रुप, ऑप्शन सी है टाइटन, ऑप्शन डी है the Raymond group. सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Reliance Retail. Central bank digital currency पेश करने वाला पहला भारतीय रिटेलर कौन बना है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा रिलायंस रिटेल। नेक्स्ट आते हैं, भारत, फ्रांस और कौन सा देश ऊर्जा, रक्षा, अर्थव्यवस्था सहित क्षेत्रों में त्रिपक्षीय सहयोग पहल के लिए सहमत है? आपके पास ऑप्शन है, option A Nepal, option B है यूएई, ऑप्शन सी है तुर्की, ऑप्शन डी है बांग्लादेश। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा यूएई। भारत, फ्रांस और कौन सा देश ऊर्जा, रक्षा, अर्थव्यवस्था क्षेत्रों में त्रिपक्षीय सहयोग पहल के लिए सहमत है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा संयुक्त अरब अमीरात यूएई। यहाँ पे द हिंदू का कटिंग मैंने लगाया हुआ है, India France UAE agree for trilateral cooperation initiative in field including energy, defence and economy. Next आते हैं, श्रीलंका ने हाल ही में किस थीम के तहत स्वतंत्रता के 75 वर्ष मनाए हैं? आपके पास ऑप्शन है, option A Namo Namo Math a step towards a century, option B है one step towards development, option C है friendship between border countries, option D है नन ऑफ the above. सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Namo Namo Math a step towards a century. Sri Lanka ने हाल ही में किस थीम के तहत स्वतंत्रता के 75 वर्ष मनाए हैं? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Namo Namo Math a step towards a century. Next आते हैं, किस देश ने बायोफ्यूल्स जैव ईंधन के विकास और परिनियोजन को बढ़ावा देने के लिए एक अनुकूल पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने में मदद करने के लिए global international biofuel alliance launch किया? सिंपली आपसे पूछ रहा है कि किस देश ने global international biofuel alliance launch किया है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है चीन, ऑप्शन बी है यूएई, ऑप्शन सी है रूस, ऑप्शन डी है भारत। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा भारत। किस देश ने बायोफ्यूल्स के विकास और परिनियोजन को बढ़ावा देने के लिए एक अनुकूल पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने में मदद करने के लिए global international biofuel alliance launch किया है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा भारत ने। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं यहाँ पे। ये जो ग्लोबल Global international biofuel alliance India ने लॉन्च किया है, तो कौन सा देश इसमें सपोर्ट कर रहा है, की स्टेक होल्डर है? तो भारत के साथ साथ है यूएस और ब्राज़ील, और इसके अलावा EU क्या बोलते हैं यूरोपियन यूनियन है, IEA है, बायो फ्यूचर प्लेटफॉर्म है। लेकिन आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट यही याद करना है कि जो भारत ने लॉन्च किया है ग्लोबल इंटरनेशनल बायोफ्यूल अलायंस, कौन सा देश सपोर्ट कर रहा है इसे? तो यूएस और ब्राज़ील। और बायोफ्यूल में यूएस टॉप पे है और यूएस के बाद किसका स्थान आता है? ब्राज़ील का। नेक्स्ट आते हैं, हाँ एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, भारत का कब तक का टारगेट है इथेनॉल ब्लेंडिंग 20% करना है पेट्रोल में, तो 2025 तक। ठीक है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और याद करना है आपको। और 2022 तक का था 10% का, तो जो कि जून 2022 में टारगेट को अचीव किया जा चुका है। तो एक बार देख लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। किस देश ने global international biofuel alliance launch किया? भारत ने। कौन सा देश की स्टेक होल्डर है? तो यूएस और ब्राज़ील है, और इसके अलावा भी है EU है, IEA है, बायो फ्यूचर प्लेटफॉर्म है। और भारत का कब तक का टारगेट है 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग का पेट्रोल में, तो 2025 तक का। नेक्स्ट आते हैं, प्रधानमंत्री ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण सुविधा का अनावरण किया? आपके पास ऑप्शन है गुजरात, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी है असम, ऑप्शन डी है तेलंगाना। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कर्नाटक। प्रधानमंत्री ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण सुविधा का अनावरण किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कर्नाटक। और कर्नाटक में कहा? तो कर्नाटक में एक जगह है तुमाकुरु, कर्नाटक में एक जगह है तुमाकुरु। नेक्स्ट आते हैं, कौन सी संस्था 20 पॉइंट प्रोग्राम प्रगति रिपोर्ट जारी करती है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है आरबीआई, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ, ऑप्शन सी है नीति आयोग, ऑप्शन डी है सेबी। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। कौन सी संस्था 20 पॉइंट प्रोग्राम प्रगति रिपोर्ट जारी करती है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। अच्छा, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है नीति आयोग के नए सीईओ कौन है? पहले थे क्या बोलते हैं परमेश्वरन अय्यर, तो वो क्या बन गए हैं? वर्ल्ड बैंक में कार्यकारी निदेशक बन गए हैं। तो उनकी जगह पे किन्हें नीति आयोग का नया सीईओ बनाया गया है? आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। नेक्स्ट आते हैं, 10,000 नए MSME पंजीकृत करने वाला पहला जिला कौन सा है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए एर्नाकुलम, ऑप्शन बी है सूरत, ऑप्शन सी है हैदराबाद, ऑप्शन डी है लखनऊ। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा एर्नाकुलम। 10,000 नए MSME पंजीकृत करने वाला पहला जिला कौन सा बना है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा एर्नाकुलम। नेक्स्ट आते हैं, वेस्टर्न घाट पश्चिमी घाट में एक दुर्लभ कम ऊंचाई वाला बेसाल्ट पठार किस राज्य में खोजा गया है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए गुजरात में, ऑप्शन बी है तेलंगाना, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं। तो ऑप्शन बी तो हटाई दो। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। पश्चिमी घाट वेस्टर्न घाट में एक दुर्लभ कम ऊंचाई वाला बेसाल्ट पठार किस राज्य में खोजा गया है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट आते हैं, भारत ने किस देश के साथ महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकियों पर पहल initiative on critical and emerging technology शुरू की? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए यूएसए, ऑप्शन बी है यूएई के साथ, ऑप्शन सी है फ्रांस, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा यूएसए अमेरिका के साथ। भारत ने किस देश के साथ initiative on critical and emerging technology शुरू की? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा यूएसए के साथ। नेक्स्ट आते हैं, प्रयोगशाला में विकसित हीरो पर शोध करने के लिए किस संस्थान को 242 करोड़ रुपए का अनुदान प्रदान किया जाएगा? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है आईआईटी कानपुर, ऑप्शन बी है आईआईटी मुंबई, ऑप्शन सी है आईआईटी मद्रास, ऑप्शन डी है आईआईटी खड़गपुर। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास को। प्रयोगशाला में विकसित हीरो पर शोध करने के लिए किस संस्थान को 242 करोड़ रुपए का अनुदान प्रदान किया जाएगा? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास को। नेक्स्ट आते हैं, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के 73वें स्थापना दिवस के मुख्य अतिथि किस देश के मुख्य न्यायाधीश है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए यूएसए अमेरिका के, ऑप्शन बी है सिंगापुर, ऑप्शन सी है नेपाल, ऑप्शन डी है बांग्लादेश। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सिंगापुर। भारत के सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय के 73वें स्थापना दिवस के मुख्य अतिथि किस देश के मुख्य न्यायाधीश है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सिंगापुर। और उनका नाम क्या है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकता है, उनका नाम है सुंदरेश मेनन। सिंगापुर के चीफ जस्टिस का नाम क्या है? सुंदरेश मेनन। नेक्स्ट आते हैं, किस संस्था ने G20 cyber सुरक्षा अभ्यास और ड्रिल आयोजित किया? आपके पास ऑप्शन है, option A CERT in, option B है नीति आयोग, ऑप्शन सी है सेबी, ऑप्शन डी है RBI। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा CERT in। इसका मतलब क्या हुआ? The Indian, IN का मतलब हुआ Indian, the Indian computer emergency response team. C किसके लिए स्टैंड करता है? कंप्यूटर के लिए। ई किसके लिए? इमरजेंसी के लिए। आर किसके लिए? रिस्पॉन्स के लिए। और टी किसके लिए? टीम के लिए। तो सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option A CERT in। किस संस्था ने G20 cyber सुरक्षा अभ्यास और ड्रिल आयोजित किया? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा the Indian computer emergency response team ने। नेक्स्ट आते हैं, हाल ही में घोषित महिला सम्मान बचत पत्र की निश्चित ब्याज दर कितनी है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए 9.5%, ऑप्शन बी है 5.5%, ऑप्शन सी है 4.5%, ऑप्शन डी है 7.5%। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 7.5%। हाल ही में घोषित महिला सम्मान बचत पत्र की निश्चित ब्याज दर कितनी है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 7.5%। और इसका टेन्योर क्या है? 2 साल का है, 2 साल का है, 2025 तक है, 2025 तक। और आज के आखिरी करंट अफेयर पे आते हैं। प्रस्तावित नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी के अनुसार किस मंत्रालय के तहत भारत डेटा प्रबंधन कार्यालय IDMO का गठन किया जाएगा? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय, ऑप्शन बी है गृह मंत्रालय, ऑप्शन सी है रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन डी है नन ऑफ these. सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय। प्रस्तावित नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी के अनुसार किस मंत्रालय के तहत भारत डेटा प्रबंधन कार्यालय IDMO का गठन किया जाएगा? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय के तहत। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Pratik IQ को ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पे PDF के साथ साथ आप एक अच्छे लेवल का करंट अफेयर का क्विज लगा सकते हैं और भी बहुत कुछ मिलेगा। तो अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।